स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स जैसा कि आपको पता है कि मैं आ, हिंदी बुक का क्लास टेंथ हिंदी बुक का पार्ट टू विश के दांत का क्वेश्चन आंसर करा रहा हूँ। तो क्वेश्चन को देखते हैं। एक क्वेश्चन आप नंबर ध्यान रखिएगा चौदह नंबर है। विश के दांत कहानी का सारांश लिखें। दरअसल मैं इसको नहीं बताने वाला था लेकिन सारांश का आपको मतलब मैं बता देता हूँ। सारांश सार अंश यानी कि आपको कोई भी कहानी दिया जाएगा या कोई भी नाटक दिया जाएगा दिया जाएगा उसका कहेगा सारांश लिखने के लिए। सारांश होता है कि आ, कि जितना कम शब्दों में यानी कि जित, जितना कम शब्दों में लिख पाइए लेकिन उस सब कम शब्दों में पूरी कहानी का भाव अर्थ पता चल जाना चाहिए। ठीक है? जैसे विश के दांत कहानी है इसका कहा है कि सारांश लिखने के लिए। तो आप पहले तो पूरा कहानी पढ़ लीजिएगा। कहानी पढ़ने के लिए यानी कि चैप्टर में आपको तीन चार पेज तीन चार पन्ना में आपको इसका कहानी मिल जाएगा। अब इसका सारांश लिखिएगा तो कोई है तो एक पन्ना में भी लिख सकता है, कोई दो पन्ना भी ले जा सकता है, ठीक है, और या कोई आधे पन्ना में भी लिख सकता है। तो आपको इस तरह से लिखना है, कम से कम एक पन्ना लिखिए। आपको इस तरह से लिखना है कि इस कहानी का जो अर्थ कहना चाह रहा है, जो शिक्षा देना चाह रहा है, ठीक है, मतलब कि इस कहानी का मूल भाव जो है वो आपको प्रकट होना चाहिए, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि इसका सारांश लिखना था शुरू से एक आधा पन्ना लिख लिए हो गया, वो सारांश नहीं होगा। आपको पूरा चीज़ लिखना होगा लेकिन उसमें शब्द कम रहना चाहिए और आधा एक पन्ना में ही पूरा जो बोलते हैं भाव वो समझ में आना चाहिए कि आखिर कहानी क्या है, ठीक है। दरअसल हम आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताते हैं, जैसे आप फिल्म देखते होंगे, ठीक है, तो फिल्म में फिल्म देखने से पहले ट्रेलर देखते होंगे, ट्रेलर ट्रेलर देखते होंगे तो ट्रेलर से आपको ये अंदाज़ लग जाता है कि फिल्म क्या है, यानी कि फिल्म में क्या क्या होने वाला है, ठीक है। और इससे भी बढ़िया है कि आप देखते होंगे जैसे कि और कुछ यूट्यूबर लोग क्या करते हैं, फिल्म जो आने से पहले या फिल्म यूट्यूब पे नहीं मौजूद रहते तो उसका क्या करते हैं, क्या बोलते हैं, एक्स, एक्सप्लेन करते हैं। तो देखते हैं कि तीन चार घंटा मूवी का वो छः सात या पाँच छः मिनट में ही एक्सप्लेन कर देते हैं और उस एक्सप्लेनेशन को आप सुनकर आपको कहानी, फिल्म का कहानी क्या है वो पता चल जाता है, ठीक है। उसी प्रकार ये जो कहानी है तीन चार पन्ना में आपको एक ही पन्ना में लिखना है जिससे इसका अर्थ भाव जो है वो पता चल सके, ठीक है। मैं इसको पढ़ूंगा नहीं, और कहिएगा तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए, ठीक है, पढ़ लीजिएगा। फिर देखिए पढ़ लीजिए, वीडियो रोक के भी पढ़ सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि स्क्रीनशॉट लें, ठीक है। वीडियो रोक के पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, ठीक है। तो ये रहा कहानी का सारांश जो है आपको मैं करा दिया हूँ, ये मैं ही लिखाया हूँ, लेकिन मैं इसको लिखाते समय मैं बुक की सहायता लिया हूँ, ठीक है। बुक की सहायता लिया हूँ क्योंकि कहानी तो मुझे याद है, लेकिन मैं लिखाता तो मेरा लैंग्वेज अलग हो जाता, इसलिए बुक का हल्का फुल्का सहायता लेना पड़ा है, ठीक है। चलिए अभी एक और कुछ प्रश्न करा देते हैं।
अब देखिए संप्रसंग व्याख्या, इसको समझिए। संप्रसंग व्याख्या, व्याख्या तो आप जानते हैं कि उसको एक्सप्लेन करना है। संप्रसंग का मतलब है कि प्रसंग के साथ, ठीक है, यानी कि वह ये जो लिखा है पंक्ति है ये कहाँ से आया है, ठीक है, इसकी मतलब विशेषता बताते हुए। व्याख्या का मतलब नहीं कि इसका अर्थ बता दीजिए कि ये अर्थ ये करना चाह रहा है, बल्कि संप्रसंग व्याख्या का मतलब पूरी इसका व्याख्या बताना है, यानी कि ये पंक्ति कहाँ से आया है, कहाँ से लिया गया है, इसकी रचना कौन किया है, पूरा डिटेल आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको मैंने कैसे व्याख्या किया हूँ आप देख सकते हैं, मैंने बहुत कम छोटे से में व्याख्या कर दिया हूँ। लेकिन व्याख्या करने से पहले आपको ध्यान रखना क्या चीज़ है, आप तो अर्थ बता दीजिएगा। जैसे ये देखिए ये लिखा हुआ है, आप क्वेश्चन में पढ़ ही देता हूँ, लड़कियाँ क्या है, कठपुतलियाँ है और उनके माता पिता को इसके लिए किस बात पर गर्व है। एक कहानी से पंक्ति उठाया हुआ है, इसका क्या व्याख्या आप कर पाइएगा। तो आप इसका अर्थ बता दीजिए कि लड़की जो थी सेन साहब की पत्नी पुत्री जो थी पांचों, वो कठपुतली समान थी, क्योंकि वो सेन साहब के चलाए गए नियमों के अनुसार भली भांति पालन करती थी, ठीक है, और इस कारण उसे अपने माता पिता का जो है वो अपनी पुत्री पर गर्व था। इस पर इसका अर्थ बता सकते हैं, ठीक है। तो ये भी व्याख्या हो गया, लेकिन इसका संप्रसंग व्याख्या यानी कि ये कहाँ से लिया गया पूरा डिटेल में, ठीक है। और ऐसे भी कोई व्याख्या कहेगा या भाव कहेगा लिखने के लिए, ठीक है, भावार्थ बोलते हैं, तो वो भी लिखने के लिए आपको सबसे पहले वो पंक्ति कहाँ से लिया गया है और कौन इसको रचना किया गया है, किस पार्ट से लिया गया है, ये आप लिखना आपको उचित लगता है, यानी कि लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा, अभी तो आपको ये पता है ना कि ये सेकेंड चैप्टर का है, ठीक है, और एग्जामिनर को नहीं पता रहता कि सेकेंड चैप्टर का है, इसलिए आपको आंसर पढ़ के उसे पता चल जाना चाहिए ये सेकेंड चैप्टर का है और इसका क्या अर्थ है, ठीक है। चलिए अब इसको मैं आंसर करता हूँ। क्वेश्चन है, लड़कियाँ क्या है, कठपुतलियाँ है और उनके माता पिता के को इस किस बात पर गर्व है। लड़कियाँ क्या है, कठपुतलियाँ है आ, और उनके माता पिता को किस बात पर गर्व है। तो, तो इसका आंसर आप लिखिएगा, ऐसे मैं बता दे रहा हूँ, फिर मैं पढ़ के बताऊंगा कि मैं क्या लिखा था, सॉरी। तो कहेंगे प्रस्तुत पंक्ति, ठीक है, या प्रस्तुत गद्यांश, एक गद्य से लिया गया इसलिए गद्यांश यानी कि गद्य के अंश, कविता से लिया जाता तो पद्यांश बोलते हैं, ठीक है। तो प्रस्तुत गद्यांश, प्रस्तुत गद्यांश गोधूलि भाग टू पाठ बीस के दांत आ, के द्वारा लिया गया है।
ठीक है, या ऐसे भी लिखेंगे, प्रस्तुत गद्यांश और शीर्षक विष के दांत कहानी से उद्धृत है या लिया गया है। इस कहानी के द्वारा कहानीकार ये बताना चाहते हैं कि सेन साहब की जो पुत्रियाँ हैं वो कठपुतली की भांति है, क्योंकि वह सेन साहब के बनाए गए घर के नियम इत्यादि को भली भांति पालन करती है तथा उस उनके सेन साहब का आदर सम्मान तथा उनकी बातों को नज़रअंदाज नहीं करती है। इस प्रकार वह कठपुतली के समान है और कठपुतली होने के कारण माता पिता को उनको इस बात पर गर्व है। ठीक है, इस प्रकार आप आंसर इसका लिख सकते हैं। लेकिन मैं क्या लिखाया हूँ आपको मैं समझा दे रहा हूँ, तो पढ़ते हैं, अभी रोक कर वीडियो पढ़ सकते हैं। प्रस्तुत पंक्ति पाठ्य पुस्तक गोधूलि भाग टू से लिया गया है। जो मैं बोला हूँ वही लिखा हुआ है, मैं गद्यांश बोला हूँ या पंक्ति लिखा हुआ है, दोनों सही है। प्रस्तुत पंक्ति पाठ्य पुस्तक गोधूलि भाग टू से लिया गया है। इस कहानी में सेन साहब के पांचों पुत्रियां सभ्य और सुशील हैं। इस कहानी में सेन साहब के पांचों पुत्रियां सभ्य और सुशील हैं और वे अपने माता पिता का कहना भली भांति पालन करती है। सेन परिवार के निर्णय उस लड़कियों के लिए उचित अनुचित हो कठपुतली की भांति पालन करती है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। नहीं चल क्या जा चल ही नहीं रहा, ये क्या हो गया? हाँ सॉरी, ये घूम गया क्या? हाँ आ जाओ, आ गया क्या? देरी हो जाएगा फिर। हाँ देखिए अब आ गया, सॉरी थोड़ा गड़बड़ हो गया था। ठीक है, तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो है ध्यान देने बात है कि सेन साहब की जो लड़कियाँ थी वो नियम भले उनके लिए उचित हो या अनुचित हो या उनके अनु, उनके उनके अनुसार अनुकूल हो, उनके लिए अनुकूल हो या प्रतिकूल हो, कुछ भी हो, बस उसे फॉलो करना ही है। जिस प्रकार कठपुतली जो है, कठपुतली को जो नचाता है, भले वो उसका नचाना घुमाना उसके लिए उचित हो या अनुचित हो, वो चाहता है नहीं चाहता उसको नचना ही है। उसी प्रकार से सेन साहब की जो पुत्रियाँ हैं वो सेन साहब का नियम भले उसके लिए लायक हो नालायक हो, क्या बोलते हैं कि लायक नहीं हो या उचित हो अनुचित हो, उसे पालन करना पड़ता है। ये इम्पोर्टेंट है। इस प्रकार इनके माता पिता को गर्व है कि मेरी पुत्री कठपुतली की भांति मेरी बातों को फॉलो करती है। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो में इतना, अगला कुछ वीडियो में आपको नेक्स्ट क्वेश्चन।